और इस बीच में बड़ी ख़बर की तरफ रुकरते बताते चले कि ट्रक ड्राइवरों ने फिर जाम लगा दिया है हेट एंड रन केश में अभी भी जाम लगा हुआ निज़रा रहा सरकार ट्रक यूनियन के बीच बादशीत के बाद भी ये जाम लगाया गया है ट्रक चालकों ने कानून को निरस्त करने की मांग की है बता दे कि कल ही देर रात गृमंत्राले में बातचीत हुई देर वारता के बाद ही आपको बता दे कि ये कानून को रोग दिया गया कि इस हिट एंड रन कानून को फिलाल अभी लागू नहीं किया जाएगा लेकिन उसके बाद भी अजमेर में ट्रक जाम किया गया है ये वो तज्वीरे हैं कि ट्रॉक जाम करने की बाद लंबी कतारे लगी हुई है इस खबर पर हमारे संवादा था अशोक जुड़े वे अशोक बाटी अशोक देर रात समझाने के बाद भी यह जाम अभी तक लगा हुआ है क्या और जानकारी जी बिल्कुल सावर जो कस्बा है उसके पास अजबीर कोटा राजमार्ग है वहाँ पर यह जाम लगाया गया है बताया जा रहा है कि सभी से समझाईश की जारी है आपको बता दें जो सरकार ने हैं उसको कानून पर फिलाल जो है रोक लगा दी लेकिन ड्राइवर तक यह जो जाम लगाया था हाला कि पुलिस परशासन की ओर से लगातार उनसे समझाईश की जारी है लेकिन जाम क्यूंकि बड़ा है नेशनल ही वे आठ है तो ऐसे में इस ही पर जो हैं लगातार गाडिया निकलती है नगातार गुजरती है तो अगर कुछ डाइवर भी अगर ट्रक खड़ा करके खड़े हो जाते हैं और जाम लगा लेते हैं तो लंबी कातार यहां पर आवशक रूप से लग जाती है तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए पुलिस परशासन भी तुरंत मोके पर पहुंचा और सभी से समझाईश करते हुए हाला कि सभी को समझाईश करत समय लगेगा उनको जो पतारिकारी है उनकी निरदेश के बाद ही वह जाम खोलेंगे जब तक तस नहीं कि जाता इस कानून को तब-तख उनका जारी रहेगा थ taraf जो है शो ह 한데 लगों कि हरे बिलकुल लेकिन आशो का उल इंडिया मोटर ट्रांस्पोर्ट कॉंग्रेस से बाचीत के बाद ही कोई फैसला लिया जाएगा आप जैसा बोलने हैं तो क्या अभी तक इनके पास कोई आप जब समझाने की कोशिश की जा रही है तब भी यह क्या समझने को त्यार नहीं है लेकिन कुछ लोग जो है वो मानन को त्यार नहीं है उनके पास उनका कहना है कि हमारे पास कोई आधिकारिक सूचना नहीं आई है इसके चलते यह जाम लगाया गया है फिलाल समझा इसके बाद हो सकता है कि आदे गंटे एगंटे के पीच में उनके पास फोन आ जाए बहुत बहुत शुक्री आशुक तमाम जानकारे देने के लिए